Bismillahhirrahmannirraheem. आज हम बनाएंगे chicken kofta curry. बग़ैर टूटे हुए, बग़ैर दरार के परफेक्ट Gulabjamun जैसे kofte बनेंगे। इसके लिए मैंने 300 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है। इसमें से 300 ग्राम कीमा लिया है, 300 ग्राम चिकन के क्यूब्स लिए हैं, पीसेस लिए हैं। इसमें अभी हम चिकन के पीसेस को ग्राइंड करेंगे और कीमे को, जो मोटा मोटा कीमा है इसको इसी तरह रखेंगे। ये मैंने टोटल 600 ग्राम चिकन कीमा लिया है, चिकन लिया है, बोनलेस चिकन। तीन से चार हरी मिर्च ऐड करेंगे, थोड़े सा जिंजर गार्लिक ऐड करेंगे, half teaspoon red chilli powder add करेंगे। ये मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर लिया है ताकि कोफ्तों में अच्छे से कलर आए। क्वार्टर टीस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे, क्वार्टर टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे, क्वार्टर टीस्पून चिकन टिक्का मसाला ऐड करेंगे या चिकन मसाला भी ऐड कर सकते हैं। अभी हम इसमें एक ब्रेड का स्लाइस ऐड करेंगे। ब्रेड ब्रेड ऐड करने से आपके kofte बहुत ही अच्छे बनेंगे, सॉफ्ट से और टूटेंगी भी नहीं। चने का आटा या चने की दाल डालने से बेहतर है कि आप ब्रेड स्लाइस ऐड करें। चने की दाल डालने से जायक़ा अच्छा आता है, लेकिन चने का आटा बेसन डालने से जायक़ा बिगड़ जाता है। बेसन डालने से बेहतर है कि आप ब्रेड स्लाइस ऐड करें। जो चिकन ग्राइंड किया था उसमें कीमा ऐड करेंगे। चिकन के पेस्ट में कीमा ऐड कर देंगे। इस तरह ऐड करने से कोफ्तों में अच्छे से चिकन के चंक्स आते हैं। बिल्कुल फ़ाइन सा पेस्ट कीमे का बनाने से जायक़ा नहीं आता कोफ्तों का। थोड़ा सा चॉप किया हुआ धनिया पत्ता ऐड करेंगे। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे, ये ऑप्शनल है। मैंने पहले Kashmiri red chilli powder add किया था, इसलिए कुटी हुई लाल मिर्च ऐड की, थोड़ा सा तीखा होने के लिए। हंड्रेड ग्राम बादाम ले लेंगे, थोड़ा सा खड़ा गरम मसाला लेंगे, इसका फ़ाइन सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। अभी हम चिकन के kofte तैयार कर लेते हैं। अपने हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लें, इसके छोटे छोटे बॉल्स बनाकर इस तरह से राउंड कर लें। सारे kofte chicken meat balls इसी तरह से तैयार कर लेंगे। अभी इसको हम शैलो फ्राई करेंगे। एक पैन ले लेंगे, इसमें तकरीबन हंड्रेड एम एल ऑयल लेंगे। एक बटर का क्यूब ऐड करेंगे, बटर से टेस्ट अच्छा आता है। और एक एक करके कोफ्ता ऑयल में रखेंगे। ऑयल मीडियम हीट पर रखें और फ्लेम भी मीडियम रखें।
कोफ्तों को ऑयल में डालते ही बिल्कुल भी ना हिलाएं, एक से दो मिनट इसको अच्छे से फ्राई होने दें। एक साइड से फिर दूसरी साइड से फ्राई करेंगे। इसी तरह से आहिस्ता आहिस्ता से एक एक kofte को पलटते जाएंगे। माशाल्लाह से आप देख सकते हैं ना ही कोई कोफ्ता टूटा है, ना ही इसमें कोई दरार आई है। माशाल्लाह से एकदम फूले फूले Gulabjamun जैसे kofte बने हैं। जब हम दाल डालते हैं तभी भी दाल फूट कर पाउडर पाउडर बन जाता है, ऑयल में सारा पाउडर आ जाता है। आप देख सकते हैं कोई पाउडर नहीं है, कोई दरार नहीं है, ना ही कोफ्ता टूटा। ये मैंने वन टीस्पून ग्रेट किया हुआ जिंजर गार्लिक ऐड किया है। आप पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं जिंजर गार्लिक का। क्वार्टर टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड किया है। One teaspoon full red chilli powder add किया है। तीन से चार हरी मिर्च और थोड़ा सा करी पत्ता ऐड करेंगे। आठ से दस करी पत्ते लेंगे। आठ से दस पुदीने के पत्ते लेंगे, मिंट लीव्स। करी पत्ता, हरी मिर्च और मसालों को गरम ऑयल में डालेंगे। फ्लेम लो रखें, नहीं तो मिर्च पाउडर जल जाएगा। इसके बाद हम बादाम का पेस्ट ऐड करेंगे। ऑयल में मसाले डालने से कलर अच्छा आता है गरम ऑयल में। आप बादाम की जगह मूंगफली, पीनट भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी अच्छा टेस्ट और अच्छा जायका आएगा। क्वार्टर टीस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे ग्रेवी के लिए। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से लेंगे। ग्रेवी को दाना फूटने तक, बादाम का दाना फूटने तक अच्छे से भूनना है। देखिए अभी थोड़ा सा ग्रेवी बॉटम को चिपक रही है। इस तरह सा ग्रेवी थोड़ा सा चिपकना चाहिए। इस तरह करने से जायका अच्छा आता है, बहुत ज़्यादा जलना नहीं चाहिए। जब इस तरह से चिपकना शुरू हो तो हम इसको ऐसे ही भूनते जाएंगे, इससे ग्रेवी जायकेदार बनेगी। अभी ऑयल छूटने लगा है, इसमें एक बड़ा सा इसका टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को ग्रेवी के साथ थोड़ा सा भूनेंगे। ग्रेवी एकदम ड्राई हो चुकी है। अब हम इसमें वाटर ऐड करेंगे। तकरीबन दो ग्लास वाटर ऐड करना है। वाटर ऐड करने के बाद हम इसमें तकरीबन हंड्रेड ग्राम दही ऐड करेंगे। दही को हमेशा वाटर ऐड करने के बाद ऐड करें, इससे दही फूटेगा नहीं, इसलिए कि ग्रेवी का टेम्परेचर कम हो जाएगा। वाटर ऐड करने के बाद हम ग्रेवी को लो फ्लेम पर ढककर तकरीबन टेन से फिफ्टीन मिनट्स के लिए कुक करेंगे।
माशाल्लाह से 15 मिनट्स हो चुके हैं। ग्रेवी में ऑयल किनारों पर ऊपर आ गया है। अभी हम फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं। ये ठंडा होने के बाद और गाढ़ी हो जाएगी, थिक हो जाएगी। थोड़ा सा कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे और थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करेंगे। कस्तूरी मेथी से ग्रेवी में बहुत अच्छा जायका आता है। धनिया पत्ता ऐड कर कर अब हम ग्रेवी को सर्व करेंगे। इंस्टेंट kofta curry थी, कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं थी। kofte भी बहुत आसानी से रेडी किए थे। kofte बिल्कुल भी टूटे नहीं, ना ही दरार है। और माशाल्लाह आप देख सकते हैं कितने फूले फूले Gulabjamun जैसे kofte बने हैं। Chicken kofta curry की रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching my video. जज़ाकल्लाह खैर।